Hello friends, welcome back to the channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ class 10 से एक और इम्पॉर्टेंट पोएम जिसका नाम है संगतकार, और इस पोएम के जो कवि हैं उनका नाम है मंगलेश डबराल। तो फ्रेंड्स, चलिए इस पोएम का एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। तो संगतकार का मतलब होता है मुख्य गायक का साथ देने वाला सह गायक, यानी कि मेन सिंगर का साथ देने वाला जो गायक होता है उसी को संगतकार कहा जाता है। तो पहला पार्ट है हमारा मुख्य गायक के चट्टान जैसी भारी स्वर का साथ देती से वह गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से। तो यहाँ तक। तो इन लाइंस का एक्सप्लेनेशन कुछ ऐसे है। तो इन लाइंस में जो कवि है वो कहते हैं कि जब मुख्य गायक यानी कि मेन सिंगर किसी संगीत सभा में अपने गाने को प्रस्तुत कर रहा होता है तो उसकी भारी व गंभीर आवाज़ के साथ ही हमें संगतकार की एक सुंदर मधुर यानी कि स्वीट मगर हल्की हल्की आवाज़ सुनाई देती है। यानी कि जब मुख्य सिंगर गा रहा होता है तो उसके पीछे पीछे हमें एक संगतकार की सुंदर और स्वीट सी हल्की हल्की आवाज़ सुनाई देती है। कवि यहाँ पर अंदाज़ा लगा रहा है कि यह संगतकार मुख्य गायक का छोटा भाई भी हो सकता है या मुख्य गायक का शिष्य भी हो सकता है, या फिर संगीत सीखने के लिए पैदल चलकर मुख्य गायक के पास आने वाला उनका कोई दूर का रिश्तेदार भी हो सकता है। तो यहाँ पर जो कवि है वो बेसिकली अंदाज़ा लगा रहा है कि संगतकार का मुख्य गायक के साथ क्या रिलेशन है। या तो वो उसका छोटा भाई हो सकता है, या फिर वो उसका शिष्य हो सकता है, या फिर उसका कोई दूर का रिश्तेदार हो सकता है। और सबसे खास बात यह है कि यह संगतकार जब से गायक ने गाना शुरू किया है तब से उसका साथ देता हुआ आया है, यानी कि शुरू से ही वह संगतकार मुख्य गायक की आवाज़ में अपनी आवाज़ मिलाकर उसके संगीत को और प्रभावशाली और सुंदर बनाता आया है। तो शुरू से कहने का मतलब है कि प्राचीन काल से यानी कि सदियों से जो संगतकार है वो मुख्य गायक की आवाज़ में अपनी आवाज़ को मिलाकर उसके संगीत को और भी सुंदर बनाता आया है। तो दूसरा पार्ट है हमारा गायक जब अंतरे की जटिल तानों के जंगलों में, यहाँ से जब वह नौ सिखिया था यहाँ तक। तो नौ सिखिया यानी कि जो मुख्य गायक है जब वो नया नया था और गाना सीख रहा था। तो इन लाइंस में जो कवि है वो कहते हैं कि कभी-कभी जो मुख्य गायक है वह अपने गाने में इतना खो जाता है कि वह अपने सुरों से ही भटक जाता है, यानी असली सुरों को ही भूल जाता है। ऐसी स्थिति में संगतकार जो हमेशा मुख्य सुरों को पकड़े रहता है वही उस समय सही सरगम को दोबारा पकड़ने में मुख्य गायक की मदद कर उसे इस संकट से बाहर लाता है, उसे इस परिस्थिति से बाहर लाता है। तो कहने का मतलब यह है कि संगतकार हमेशा मूल स्वरों को ही दोहराता रहता है, यानी कि जो मेन स्वर है उसी को दोहराता रहता है। तो जब मुख्य गायक यानी कि जो मेन सिंगर है वो गाने गाते हुए सुरों की दुनिया में खो जाता है और अंतरे के सुर तान की बारीकियों में उलझकर बिखरने लगता है और मुख्य सुरों को भूल जाता है। तो, तो फ्रेंड्स, जो म्यूजिक होता है, जो संगीत होता है, उसका दो पार्ट होता है, एक होता है स्थायी और दूसरा होता है अंतरा। तो जो तो जो मुख्य गायक होता है, जब वो अंतरे के सुर तान की बारीकियों में उलझकर यानी कि जब वो अंतरा गाता है तो वो स्थायी पार्ट को भूल जाता है, यानी कि जो मेन सुर है उसको भूल जाता है। तब वह संगतकार के गाने को सुनकर वापस मुख्य सुर से जुड़ जाता है, यानी कि वो मेन सुर को पकड़ लेता है। संगतकार के गाने को सुनकर वो मेन सुर को पकड़ लेता है। अर्थात संगतकार सुर से भटके हुए मुख्य गायक को वापस सुर पकड़ने में मदद करता है। कवि आगे कहता है कि उस समय ऐसा लगता है मानो जैसे कि वह संगतकार मुख्य गायक का पीछा छूटा हुआ सामान समेटते हुए उसके साथ आगे बढ़ रहा है। तो इस सिचुएशन को देखकर कवि यह भी कहता है कि उस समय जो मुख्य गायक है उसको अपना बचपन याद आ जाता है जब वह नया-नया गाना सीखता था, यानी कि जब वो नौसिखिया था। नौसिखिया यानी कि जब वो नए-नए गाने को सीख रहा था। तो थर्ड पार्ट है हमारा तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला, यहाँ से गाया जा चुका राग यहाँ तक। तो इन लाइंस में जो कवि है वो कहते हैं कि जब कभी मुख्य गायक ऊंचे स्वर में गाता है तो उसका गला बैठने लगता है, उससे सुर संभलते नहीं है, यानी कि वो सुरों को संभाल नहीं पाता है। तब गायक को ऐसा लगने लगता है जैसे कि अब उससे आगे गाया नहीं जाएगा। उसके भीतर निराशा छाने लगती है, वो दुखी होने लगता है, उसका मनोबल खत्म होने लगता है, उसकी आवाज कांपने लगती है, जिससे उसके मन की निराशा हताशा प्रकट होने लगती है, यानी कि उसके मन के अंदर जो निराशा है, हताशा है, वो बाहर आने लगती है। तो उस समय मुख्य गायक का हौसला बढ़ाने वाला, उसके अंदर उत्साह जगाने वाला संगतकार का मधुर स्वर सुनाई देता है, यानी कि उस सुंदर आवाज को सुनकर मुख्य गायक फिर से नए जोश के साथ गाना गाने लगता है। फिर कवि आगे कहते हैं कि कभी-कभी संगतकार मुख्य गायक को यह बताने के लिए भी उसके स्वर में अपना स्वर मिलाता है कि वह अकेला नहीं है, कोई है जो उसका साथ हर वक्त देता है। तो संगतकार ये भी बताना चाहता है कि जो राग या गाना एक बार गाया जा चुका है उसे फिर से दोबारा गाया जा सकता है।
तो फोर्थ पार्ट है कि और उसकी आवाज़ में जो एक हिचक साफ सुनाई देती है, यहाँ से उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए यहाँ तक। तो इन लाइंस में कवि कहते हैं कि जब भी संगतकार मुख्य गायक के स्वर में अपना स्वर मिलाता है, यानी उसके साथ गाना गाता है, तो उसकी आवाज़ में एक हिचक साफ सुनाई देती है और उसकी हमेशा यही कोशिश रहती है कि उसकी आवाज़ मुख्य गायक की आवाज़ से धीमी रहे। लेकिन हमें इसे संगतकार की कमज़ोरी या असफलता नहीं माननी चाहिए, क्योंकि वह मुख्य गायक के प्रति अपना सम्मान प्रकट करने के लिए ऐसा करता है, यानी अपना स्वर ऊंचा कर वह मुख्य गायक के सम्मान को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता। यह उसकी मानवीय गुण है। तो दैट्स इट, ये था हमारा पोएम का एक्सप्लेनेशन। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।